16 या 17 जून कब है बकरीद? बकरीद की तारीख पर है बड़ा कंफ्यूजन, जाने कब मनाई जाएगी बकरीद। किसी भी पर्व या त्योहार की तारीखों को लेकर कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। मुस्लिमों का त्योहार बकरीद आने वाला है, जिसकी तारीख को लेकर लोगों में कंफ्यूजन है। वैसे तो इस्लामिक कैलेंडर को देखा जाए तो इसके 12वें महीने, जिसे माह जिलहिजा कहते हैं, उस 12वें महीने के 10वें दिन को बकरीद यानी ईद उल अजहा मनाया जाता है। मुस्लिम धर्म में मीठी ईद के बाद बकरीद को सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है। मुस्लिम परंपरा के मुताबिक Bakrid me kurbani का सबसे ज़्यादा महत्व होता है। वहीं ये भी सभी जानते हैं कि मुस्लिम धर्म के तकरीबन सभी पर्व त्यौहार चांद के मोमेंट और उसका दीदार कर मनाया जाता है। कहने का मतलब यह है कि चांद के दीदार के बाद ही मुस्लिम धर्म के पर्व और त्योहारों की तारीखें तय की जाती हैं। तो चलिए जानते हैं बकरीद के लिए चांद का दीदार कब होना है और बकरीद कब मनाई जाएगी। लोगों में 16 और 17 जून को लेकर कंफ्यूजन है, तो चलिए उसे दूर करते हैं। जैसा कि हमने शुरू में बताया, इस्लामिक कैलेंडर के 12वें महीने की 10वीं तारीख को बकरीद मनाई जाती है। उसके मुताबिक 7 जून को माह जिलहिजा की शुरुआत हो चुकी है। इस्लाम धर्म के जानकारों के मुताबिक 7 जून को माह जिलहिजा का चांद देखा गया था। अब इसी तारीख के 10वें दिन यानी सोमवार को यानी 17 जून 2024 को भारत में ईद उल अजहा यानी बकरीद मनाई जाएगी। केवल भारत में ही नहीं, Brunei, Japan, Hong Kong, Malaysia, Pakistan और इंडोनेशिया में भी 17 जून को ही बकरीद मनाई जाएगी। वहीं UAE, Saudi Arab, Kuwait, Qatar, Oman, Jordan, Syria और इराक जैसे इस्लामिक देशों में भारत के साथ बताए गए दूसरे देशों के एक दिन पहले यानी 16 जून को ही बकरीद मनाई जाएगी। गौरतलब है कि मान्यताओं के मुताबिक बकरीद मनाने के पीछे पैगंबर हजरत इब्राहिम की कहानी जुड़ी हुई है, जिसमें अल्लाह ने जब सपने में उनसे अपनी सबसे प्यारी चीज मांगी थी, तब उन्होंने अपने बेटे को अल्लाह को सौंपने का फैसला किया था। अपनी आंखों पर पट्टी लगाकर उन्होंने अपनी बेटे की कुर्बानी दे दी, लेकिन उनका बेटा सही सलामत रहा और उसकी जगह बकरा था। ऐसे में उसके बाद से ही बकरीद के दिन बकरे की कुर्बानी का महत्व है। बकरीद के दिन बकरे की कुर्बानी देने की परंपरा तो है ही। उस दिन मुस्लिम धर्म के लोग तड़के नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहनकर मस्जिदों में नमाज अदा करते हैं। उसके बाद सभी एक दूसरे के यहाँ मिलने जुलने जाते हैं। उस दिन का माहौल ही कुछ अलग होता है। ऐसे में अगर आप उस दिन के इंतजार में हैं और आप इसकी तारीख को लेकर कंफ्यूज हैं तो जान लीजिए कि भारत में बकरीद 17 जून को मनाई जाएगी। बता दें, इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी मीडिया रिपोर्ट्स और मान्यताओं पर आधारित है। ऐसे में किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले अपने नज़दीक के इस मामले के जानकार से चर्चा जरूर कर लें। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।